लेकिन KFC में अलग अलग यूनिट्स में अलग अलग शेफ होने के बाद भी सभी जगह पर बनाए गए प्रोडक्ट्स का जो टेस्ट है वो एक जैसा होता है। क्यों? कोई भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में कोई भी एम्प्लॉय उस बताए गए प्रोसीजर को ब्रेक करके कहीं और नहीं जा सकता, किसी और तरीके से काम नहीं कर सकता। आपका ट्वेंटी ईयर ओल्ड स्टाफ भी जितना कैपेबल है उतना ही आपका तो क्या होगा, फैब्रिक का सिलेक्शन करेंगे कि वो मटेरियल या वो प्रोडक्ट किस फैब्रिक में बनने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर amit maheshwari और आप सभी का स्वागत करता हूं BusinessGrowth स्ट्रेटेजी के इस कोर्स में। फ्रेंड्स, मेरा आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, इस पूरे कोर्स की ड्यूरेशन में आपने जितने भी वीडियोस अभी देखे हैं, जितनी भी चीज़ों को आपने सीखा है, उसको अपने बिजनेस पे इंप्लीमेंट ज़रूर करें। जैसे अपने बिजनेस के एसओपी को ज़रूर डिज़ाइन करें, क्योंकि एसओपी के माध्यम से ही आप अपने बिजनेस को एक सिस्टमेटिक प्रोसीजर के अंतर्गत ढाल पाएंगे। और जब आप एक सिस्टमेटिक प्रोसीजर को इम्प्लीमेंट कर लेंगे तो आपके आने वाली टीम आसानी से ट्रेंड हो पाएगी और ट्रेंड टीम ही आपके बिजनेस को आगे ले जाने में आपकी सबसे बड़ी मदद करने वाली है। आज हम इस विषय पर बात करने वाले हैं, वो विषय है डेवलपमेंट ऑफ Distribution Network। अपने बिजनेस में जब आपने एसओपीज़ को डिज़ाइन कर लिया, सारा business on paper on record document हो गया, आप डॉक्यूमेंट को बनाने के बाद आपने नई टीम को हायर किया और वो उस डॉक्यूमेंट के अंतर्गत सही तरीके से अपने बिजनेस में ठीक तरीके से परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो ज़रूरत है बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले जाने की। और नेक्स्ट वीडियो में हम वैसे भी बात करने वाले हैं मार्केटिंग स्ट्रेटेजी की कि भाई हम retail sale, B to B, B to C, B to G या एक्सपेंशन के लिए किस तरह से प्रमोशन करें, चाहे वो फ्रेंचाइज डेवलपमेंट हो, डीलरशिप डेवलपमेंट हो, डिस्ट्रीब्यूटरशिप डेवलपमेंट हो, सी एंड एफ डेवलपमेंट हो। आज हम बात करने वाले हैं कि ये सारा Distribution Network हम डेवलप कैसे करते हैं। तो Distribution Network को जो हम डेवलपमेंट के बारे में हम बात करने वाले हैं, उसमें पहले हमें ये पता होना चाहिए कि मेथड क्या क्या है। सबसे पहला जो मेथड है वो है फ्रेंचाइजी। फ्रेंड्स, अलग-अलग बिजनेस में अलग-अलग मेथड इंप्लीमेंट होता है। ये इस बात पर निर्भर करता है कि आपके बिजनेस का प्रारूप क्या है। जैसे आप रेडीमेड गारमेंट का बिजनेस करते हैं तो रेडीमेड गारमेंट में आप एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी स्टोर बनाकर भी बिजनेस कर सकते हैं, या आप रेडीमेड गारमेंट का Distribution Network जनरेट करके भी डीलर्स और सी एंड एफ के थ्रू अपने बिजनेस को अलग-अलग स्टेट में ले जा सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप काम करना कैसे चाहते हैं। चलिए इसको मैं एक दूसरे एग्जाम्पल से बताता हूँ। मान लीजिए आपका एक एकेडमिक कोचिंग इंस्टीट्यूट है, तो इंस्टीट्यूट में आप डिस्ट्रीब्यूशन नहीं कर सकते, डीलरशिप नहीं कर सकते, सी एंड एफ नहीं कर सकते। आप क्या कर सकते हैं, आप फ्रेंचाइजी बिजनेस कर सकते हैं। मतलब अगर आप सर्विसेज से रिलेटेड बिजनेस करते हैं तो आप franchise model पर जाएंगे या मास्टर franchise model पर जाएंगे। लेकिन अगर आप प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं या इंपोर्ट करते हैं और उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना चाहते हैं तो आप Distribution Network, डीलरशिप Network या सी एंड एफ नेटवर्क पर जाएंगे। बहुत सारे बिजनेस में दोनों ही एप्लीकेबल होंगे, जैसे मैंने रेडीमेड गारमेंट का एग्जांपल आपको अभी आपको बताया है। अगर आप फ्रेंचाइजी, डीलरशिप या डिस्ट्रीब्यूटरशिप कोई भी बिजनेस करना चाहते हैं तो सबसे पहली बात है आपके पास वो लीड जनरेट हों जो आपसे आपके बिजनेस की डिमांड करें।
कि भाई हम आपके बिजनेस की फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं या आपकी कंपनी की फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं या आपकी कंपनी का Distribution Network हम अपनी स्टेट में चलाना चाहते हैं या इसका होलसेल करना चाहते हैं, रिटेल करना चाहते हैं या सी एंड एफ करना चाहते हैं, इसके डीलर बनना चाहते हैं। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है सही तरीके से बिजनेस के प्रपोजल को डिज़ाइन करने की। कहते हैं ना कि अगर आप किसी बिजनेस को करना चाहते हैं और कोई व्यक्ति आपको बिजनेस ऑफर करता है तो आप सबसे पहले क्या कहेंगे कि लाओ आपका क्या बिजनेस प्रपोजल है, आपके बिजनेस में क्या इन्वेस्टमेंट है, कितना एरिया चाहिए, कितना बजट होगा, बहुत सारी बातें आप पूछने वाले हैं। ठीक उस तरह से आपको अपने बिजनेस के प्रपोजल को डिज़ाइन करना है। आइए मैं आज आपको दिखाता हूं कि किस तरह से बिजनेस का प्रपोजल डिज़ाइन होता है और ठीक तरीके से समझने के बाद एक एग्जाम्पल के रूप में भी आपको बताऊंगा कि भाई कैसे प्रपोजल को डिज़ाइन किया जाता है। तो ड्राफ्टिंग ऑफ बिजनेस प्रपोजल, सबसे पहली बात आपकी कंपनी की प्रोफाइल। आप कंपनी प्रोफाइल का मतलब क्या है? कंपनी के बारे में सारी जानकारी। एक व्यक्ति जिस प्रोडक्ट या जिस ब्रांड की फ्रेंचाइजी या डीलरशिप लेना चाहता है वो किस कंपनी का प्रोडक्ट है, सबसे पहले कंपनी के बारे में जानना चाहता है। तो कंपनी का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ, कब आपने कंपनी का शुभारंभ किया, कंपनी के भविष्य में विजन क्या है, गोल क्या है, क्या उद्देश्य है कंपनी का, क्या लक्ष्य हासिल करना चाहती है वो कंपनी, कंपनी ने अपनी पास्ट परफॉर्मेंस में क्या-क्या अचीवमेंट्स किए हैं, कौन-कौन से अवार्ड्स, कौन-कौन से सोशल एक्टिविटी, कौन-कौन सी प्रमोशनल एक्टिविटीज़, क्या-क्या अचीवमेंट्स आपने किए हैं, आपकी कंपनी के सारे प्रोडक्ट्स क्या हैं, फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी क्या है। मतलब हर इंडस्ट्री की ना एक ग्रोथ पॉसिबिलिटी होती है। बहुत सारी इंडस्ट्री ऐसी हैं जो तेज़ी से डेवलप हो रही हैं, लेकिन बहुत सारी इंडस्ट्री ऐसी हैं जो आगे बढ़ने की अपार संभावनाओं तक पहुंच चुकी हैं। अब वो इंडस्ट्री केवल नीचे ही जाने वाली है, तो उसकी फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी क्या है, है ना, ये बताना बहुत ज़रूरी है आपकी कंपनी के प्रोफाइल में। आप प्रोफाइल में बता देंगे कंपनी कब शुरू हुई, कंपनी का विजन क्या है, गोल क्या है, अचीवमेंट क्या है, कंपनी के प्रोडक्ट्स क्या हैं और फ्यूचर में ग्रोथ पॉसिबिलिटी क्या है। उसके बाद अब वो व्यक्ति आपकी कंपनी, आपके प्रोडक्ट, आपकी इंफॉर्मेशन से अच्छे से अवेयर हो चुका है। अब वो जानना चाहता है कि आपका बिजनेस प्रपोजल क्या है। तो आप बताएंगे आप अगर उस कंपनी के फ्रेंचाइजी बनना चाहते हैं तो आपके प्रति हमारी क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। सबसे पहले एरिया, आप एरिया डिफाइन करना है कि आपको कितना एरिया चाहिए उस उस स्टेट में या उस डिस्ट्रिक्ट में अपनी फ्रेंचाइजी देने के लिए। एग्जाम्पल मैं यहाँ पर लेता हूँ, मान लीजिए मेरी मॉडुलर किचन की कंपनी है, तो मैंने बता दिया my company started in 2010 and since that time we are spreading our wings across India. हमारी कंपनी के अचीवमेंट्स क्या हैं कि हमने डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट डेवलप किए हैं। डेवलप करने के बाद हमने बहुत सारे ब्रांड्स के साथ <clears throat> टाई अप किया और उनके यहाँ प्रोडक्ट को इंस्टॉल किया है। हमारी कंपनी एक बिजनेस ग्लोबल अवार्ड जीत चुकी है और ऐसे बहुत सारे अचीवमेंट्स हैं जिसके बारे में बताया। हमारी कंपनी के प्रोडक्ट क्या हैं, stainless steel modular kitchen, bathroom vanity, wardrobe, steel interior. और स्टील इंडिया में एक नया कॉन्सेप्ट है और भविष्य में इसके ग्रोथ की संभावनाएं बहुत अधिक है। और जो स्टील इंडस्ट्री है वो 3000% पर एनम के हिसाब से बढ़ता जा रहा है। तो ये हो गया कंपनी की प्रोफाइल के बारे में। अब है रिक्वायरमेंट। सबसे पहले एरिया क्या रिक्वायर्ड है। फॉर एग्जांपल हम अपनी कंपनी की फ्रेंचाइजी अगर देते हैं तो एरिया रिक्वायर्ड है मिनिमम 1500 टू 1800 स्क्वायर फीट।
इतना मिनिमम रिक्वायरमेंट है एरिया। तो आपको एरिया बताना है, हो सकता है 100 से 200 स्क्वायर फीट हो, 200 से 500 स्क्वायर फीट हो, 1000 से 2000 स्क्वायर फीट हो, 2000 से 5000 स्क्वायर फीट हो, 10000 स्क्वायर फीट हो। कितना आपके बिजनेस प्रपोजल के लिए, उस बिजनेस के लिए कितना एरिया रिक्वायर्ड है, वो एरिया आप डिफाइन करें। और ये भी डिफाइन करें कि जो एरिया है वो ओन होना चाहिए या रेंटेड भी चलेगा। हमारे वाले केस में हम ओन्ड एरिया पर भी फ्रेंचाइज देते हैं और रेंटेड पर भी देते हैं, तो आपको ये डिफाइन करना ज़रूरी है। बहुत सारे बिजनेसेस में एरिया जो होता है ओन्ड ही होना चाहिए ताकि लंबे समय तक वहाँ पर व्यापार चलता रहे। तो ये आपको बताना है कि आपका एरिया रिक्वायर्ड है कितना और वो ओन्ड या लीज पर या रेंट पर हो सकता है या नहीं। फाइन। उसके बाद इन्वेस्टमेंट कितना आने वाला है इस एरिया के हिसाब से। हमारे बिजनेस में 35 लाख टू 45 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट आता है अगर आप कोई शोरूम बनाते हैं तो। तो आपको क्या डिफाइन करना है, आपका इन्वेस्टमेंट कितना आना है। आप डिफाइन करेंगे आपका प्रॉफिट का रेशो क्या होना चाहिए। हमारी कंपनी में प्रॉफिट रेशो 50:50 है, मतलब कोई भी मटेरियल जो आपको आएगा उसमें 50%, देखिए दो बातें हैं, 50% प्रोडक्ट मार्जिन कह सकते हैं या कंपनी की प्राइस लिस्ट पर 50% डिस्काउंट कह सकते हैं कि हम 50% का डिस्काउंट काट के आपको देते हैं हमारी कंपनी की लिस्ट पर। उसके बाद प्रोसेस पीरियड क्या है उस सेटअप को बनने में। जैसे हमारा शोरूम बनता है तो 3 से 4 महीने का समय लगता है। हर बिजनेस का एक प्रोसेस पीरियड है। कई बिजनेस ऐसे हैं जिसमें बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन हो रही है, 1 से 2 साल का समय हो सकता है, 2 से 3 साल का समय हो सकता है। किसी को 5 स्टार की फ्रेंचाइज, होटल की फ्रेंचाइजी दे रहे हैं तो 5 से 7 साल का समय हो सकता है, है ना। किसी को एक छोटा सा रेडीमेड गारमेंट का एक आउटलेट खोल के दे रहे हैं तो 1 से 2 महीने हो सकता है। तो ये डिपेंड कर रहा है कि उसका प्रोसेस पीरियड है कितना। मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट, उस बिजनेस की मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट कितनी होगी। जैसे हमारे वाले केस में अगर वो रेंटेड है तो 1.5 लाख रुपए के आसपास रेंट हो गया। देखिए कैलकुलेट कर लेते हैं, 1.5 लाख रेंट, 25,000 इलेक्ट्रिसिटी, 1 लाख रुपए के आसपास स्टाफ, 50,000 पर मंथ के हिसाब से आपकी, अ, एडवर्टीजमेंट और मार्केटिंग, 25,000 आपकी अदर ऑपरेटिंग कॉस्ट हो गई। तो कितना खर्चा हो गया, डेढ़, ढाई, तीन, चार, 4 लाख रुपी पर मंथ। तो आपको ये बताना भी है कि भाई आपका ऑपरेटिंग कॉस्ट कितना है। अब आपको बताना है एक्सपेक्टेड सेल्स पर मंथ कितनी होने वाली है। अगर प्रॉफिट 50% है और हमारे वाले केस में अगर 10 लाख रुपए की सेल होती है तो 5 लाख रुपए प्रॉफिट जो मार्जिन बचता है वो ग्रॉस प्रॉफिट है। तो नेट प्रॉफिट कितना बचेगा, 4 लाख का खर्चा काट के 1 लाख रुपए। अगर यही सेल 20 लाख रुपए की होती है तो प्रॉफिट कितना हो गया, 10 लाख ग्रॉस प्रॉफिट, उसमें से 4 लाख का खर्चा 6 लाख रुपए प्रॉफिट हो जाएगा। तो आपको ये भी बताना है कि एक्सपेक्टेड सेल कितनी होगी।
ब्रेक इवन पॉइंट मतलब कितना काम करने पर आपकी company no profit no loss पर होगी। ठीक है, इसको बता देता हूँ एग्जाम्पल के रूप में। मैंने बताया फिफ्टी परसेंट का मार्जिन है, चार लाख रुपए का हमारा मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट है। अगर सिर्फ आठ लाख रुपए की सेल हुई तो हम ब्रेक इवन पॉइंट पर होंगे। मतलब अपने खर्चे को मीटअप करने के लिए, क्योंकि चार लाख रुपए का खर्चा है, चार लाख के खर्चे को मीटअप करने के लिए मैं आठ लाख की सेल मिनिमम चाहिए। तो मिनिमम सेल्स रिक्वायरमेंट भी कह सकते हैं इसको आप। R O I, return on investment. अगर एक शोरूम पाँच लाख रुपए पर मंथ अर्न कर रहा है तो साल में कितने हो गए? साठ लाख रुपए। तो आपको आर ओ आई कितना हो गया? वन ईयर। एक साल के अंदर आपका आर ओ आई कवर हो जाएगा। तो आपको आर ओ आई की डेफिनेशन भी देनी है कि आपकी कंपनी की आर ओ आई कितनी, कितने समय में टोटल इन्वेस्टमेंट कवर हो जाने वाला है, है ना। उसके बाद में आपकी कंपनी के क्या-क्या सपोर्ट हैं, क्या-क्या एक्स्ट्रा सपोर्ट आप प्रोवाइड करते हैं, जैसे प्रोडक्ट से रिलेटेड क्या सपोर्ट है। जब किसी कंज्यूमर से सेल करते हैं तो कई बार बहुत से प्रोडक्ट ऐसे हैं जो रेडी टू सप्लाई है, ग्राहक आया, पैसे दिए, चीज़ ली और चला गया। कुछ ऐसे प्रोडक्ट है जो कस्टमाइज है, मेक टू ऑर्डर डिज़ाइन है। तो सेल से रिलेटेड आप क्या-क्या सपोर्ट देते हैं, जैसे हमारी कंपनी में हम डिज़ाइनिंग सपोर्ट देते हैं, मेजरमेंट सपोर्ट देते हैं और कंज्यूमर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसको प्लानिंग की सपोर्ट देते हैं। फिर आफ्टर सेल सपोर्ट, जब सेल हो गई तो उसके बाद क्या सपोर्ट देते हैं, जैसे हम जितने भी प्रोडक्ट की सर्विसेज हैं वो हम प्रोवाइड करते हैं। मार्केटिंग के लिए क्या-क्या सपोर्ट देते हैं, हम लीड जनरेशन के लिए डिजिटल मार्केटिंग कंपनी की तरफ से करते हैं, सेंट्रल एडवर्टाइजमेंट कंपनी की तरफ से करते हैं। तो ये मार्केटिंग सपोर्ट का पार्ट हो गया। क्या मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव देते हैं या नहीं? तो बहुत सारी कंपनी मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव देती है, कुछ कंपनी नहीं देती हैं, है ना। टेक्निकल सपोर्ट क्या करते हैं कि भाई प्रोडक्ट से रिलेटेड अगर कोई टेक्निकल फॉल्ट है तो उससे रिलेटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, फ्रेंचाइजी की या कंपनी की? तो इस केस में कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो आप क्या-क्या सपोर्ट देते हैं वो सारी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, उसकी डिटेल, उसकी ड्यूरेशन, क्या क्या सपोर्ट आपकी तरफ से होगी, कैसे लीड जनरेट होगी और कैसे वो काम डील क्लोजिंग तक पहुंचेगा। ये सारा का सारा जो सिस्टम है वो आपको एक्सप्लेन करना पड़ता है कि आपका सपोर्ट सिस्टम क्या है, ताकि एक व्यक्ति जो आपके ब्रांड के साथ जुड़ रहा है, एक व्यक्ति जो आपके ब्रांड के साथ टाई अप कर रहा है, वो अगर टाई अप करता है तो खाली प्रोडक्ट सेलिंग नहीं कर रहा, क्योंकि वो आपके ब्रांड को भी आगे लेकर जा रहा है। तो आप उसको अपनी तरफ से क्या सपोर्ट देंगे ताकि वो उस बिजनेस को सही तरीके से एस्टेब्लिश कर सके। इसके अलावा S O P, standard operating procedure की ट्रेनिंग भी आप प्रोवाइड करेंगे कि भाई ये जो हमारा काम करने का तरीका है उसके ये एस ओ पीज़ है जो आपने पहले डिज़ाइन कर रखे हैं कि भाई हमारी कंपनी के एस ओ पीज़ क्या हैं, उसी के अकॉर्डिंग आप सारा काम स्पेसिफिकेशन वाइज करना शुरू करेंगे ताकि आपके डिज़ायर्ड रिजल्ट हासिल हो सके। अब इंपॉर्टेंट बात है road map how to start. उस व्यक्ति ने आपके कंपनी के प्रोफाइल को समझ लिया, प्रोडक्ट को समझ लिया, इन्वेस्टमेंट को समझ लिया, एरिया रिक्वायरमेंट को, प्रॉफिटेबिलिटी को, ब्रेक इवन को, आर ओ आई को, सब चीज़ों को अच्छे से समझ लिया है। तो वो कहता है कि ठीक है मुझे बताओ स्टेप्स क्या हैं अगर मैं आपके साथ मिलकर काम करता हूँ। हमारी वाली कंपनी में क्या क्या स्टेप्स होते हैं वो बता देता हूँ। हम कहते हैं एक दो लाख रुपए का डीडी या cheque in favour of company आप पे करेंगे। जैसे आप डीडी और चेक देंगे तो उसके बाद हम आपकी प्लानिंग करेंगे, जो भी एरिया जहाँ पर आप शोरूम करना चाहते हैं उस प्लानिंग के अकॉर्डिंग हम करेंगे डिज़ाइनिंग। डिज़ाइनिंग के बाद में अगर कोई रिक्वायर्ड चेंजेस है वो चेंजेस करेंगे। डिज़ाइनिंग के बाद में जब डिज़ाइन हमारी कंप्लीट हो जाएगी उसकी आपको कॉस्ट देंगे और कॉस्ट में से 50% आप हमें कॉस्ट पे करेंगे। 30 दिन का समय लगेगा जिसमें हम आपको सारा का सारा मटेरियल तैयार कर लेंगे और उसके बाद आप हमें 50% बैलेंस पेमेंट देंगे और मटेरियल हम डिस्पैच कर देंगे। डिस्पैच करने के बाद पूरा शोरूम इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद हम करेंगे इनोग्रेशन, और इनोग्रेशन के बाद सपोर्ट डे बाय डे आप और हम मिलकर उस बिजनेस को आगे बढ़ाएंगे। तो हमने क्या बताया, रोड मैप, कि उसको सब कुछ समझ में आ गया, लेकिन किस रोड मैप के अंतर्गत वो आपके बिजनेस को शुरू करेगा, उसके स्टेप्स क्या होंगे। यही बात डीलरशिप पर लागू होती है। एक व्यक्ति इंटरेस्टेड है आपकी कंपनी की डीलरशिप लेने के लिए, तो वो पूछता है बताओ कंपनी के बारे में बताओ, कंपनी का प्रोसेस बताओ, कंपनी के खर्चे बताओ, बिजनेस को करने का पूरा प्रारूप बताओ। हर वो चीज़ जो मैंने आपको फ्रेंचाइजी के बारे में बताई है वही सारी सेम चीज़ आपसे जब कोई डीलरशिप लेगा तो कितना एरिया चाहिए, कितनी इन्वेस्टमेंट है, क्या प्रॉफिट देंगे, क्या प्रोसीजर होगा, है ना, कितना पीरियड उसमें लगेगा सारे प्रोसेस का, मंथली कॉस्ट मेरी क्या आने वाली है, एक्सपेक्टेड सेल क्या होगी, ब्रेक इवन क्या होगा, आरओआई क्या होगा। Distribution Network पे भी सेम काम यही करता है, बस अंतर क्या है, अगर आप एक मैन्युफैक्चरर हैं तो आप जो डिस्ट्रीब्यूटर को मार्जिन देते हैं वो बहुत लो परसेंटेज होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर क्वांटिटी का गेम होता है। लेकिन जब आप होलसेलर को मटेरियल देते हैं तो वहाँ परसेंटेज थोड़ी डिस्ट्रीब्यूटर से ज़्यादा होती है, अप होती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर क्वांटिटी के बाद सेकेंड लेवल ऑफ क्वांटिटी की बात होती है। और वही बात जब आप रिटेलर को मटेरियल देते हैं तो रिटेलर के पास क्या होता है, बहुत लो क्वांटिटी होती है लेकिन हाई प्रॉफिट मार्जिन होता है। तो आपको यही बताना होता है कि किस किस ऑप्शन में क्या क्या प्रॉफिट मार्जिन होने वाला है। तो ये सारी चीज़ें जब आप फॉलो करते हैं तो आपका बिजनेस का सही तरीके से प्रपोजल डिज़ाइन होता है, है ना। और बहुत सारे एग्जाम्पल ले सकते हैं। मान लीजिए आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन चलाते हैं तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में एक तो आपका इंस्टीट्यूट का फर्स्ट स्टेप क्या, कि आपके इंस्टीट्यूट का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ, कब आपने अपने इंस्टीट्यूट को रजिस्टर किया, क्या क्या अचीवमेंट की, है ना, आपका सारा कंपनी का प्रोफाइल, आपके इंस्टीट्यूट का सारा प्रोफाइल, एस्टेब्लिशमेंट क्या हुआ, विजन क्या है, गोल क्या है, अचीवमेंट क्या है, आपके प्रोडक्ट की जगह आपकी सर्विसेज क्या है और फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी क्या है आपके साथ बिजनेस करने की। फिर वही सेम बात कि भाई अगर मैं वो सेंटर करना चाहता हूँ, फॉर एग्जांपल आपका एक एजुकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है जहाँ पर आप कोचिंग क्लासेस करते हैं, टेक्निकल कोर्सेज कराते हैं, तो आपने कहा जी मुझे रिक्वायरमेंट है वन थाउजेंड स्क्वायर फीट एरिया की, इन्वेस्टमेंट आएगा दस लाख रुपए से लेके बारह लाख रुपए, रेशो ऑफ प्रॉफिट देंगे हम सेवेंटी थर्टी, सेवेंटी जो है वो इंस्टीट्यूट का रहेगा, थर्टी परसेंट रॉयल्टी रहेगी। प्रोसेस पीरियड क्या है? वन मंथ का टाइम लगता है एक इंस्टीट्यूट को डेवलप करने का। मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या है? रेंट है, इलेक्ट्रिसिटी है, स्टाफ सैलरी है, लगभग पचास हज़ार रुपये पर मंथ का खर्चा है। ठीक है, एक्सपेक्टेड सेल्स एंड टर्नओवर ना लिख के यहाँ एक्सपेक्टेड रिवेन्यू कितना रिसीव होगा या टर्नओवर कितना रिसीव होगा फीस स्ट्रक्चर के नाम पर, तो आप बताएंगे हमारा एक बैच पचास बच्चों का होता है, एक हज़ार रुपये फीस होती है, तो पचास हज़ार हमें एक बैच से आती है। ऐसे एक दिन में चार बैच चलते हैं, दो लाख रुपये फीस आती है। तो ये आप ऑपरेटिंग खर्चा काटने के बाद सेवेंटी थर्टी रेशो में शेयर कर लेते हैं। तो इंस्टीट्यूशन हो, प्रोडक्ट हो, सर्विसेज हो, कुछ भी हो, आपको सबसे पहले अपने प्रपोजल को डिज़ाइन करना है और प्रपोजल डिज़ाइन करने के बाद क्या सपोर्ट एंड सर्विसेज आप देते हैं ये बताना है और रोड मैप बताना है कि भाई कैसे आप उस सेंटर को फ्रेंचाइज कर सकते हैं, कैसे आप उसके फ्रेंचाइजी ले सकते हैं या डीलरशिप ले सकते हैं, Distribution Network में आ सकते हैं। इसके अलावा आपके मन में अगर कोई भी प्रश्न है आपके बिजनेस को लेकर तो आप क्यू एंड ए में ज़रूर आप लिखें। सारे स्टेप्स को डिज़ाइन करते समय आप एक एक बात को अच्छे से गहनता से ध्यान में रखते हुए अपने बिजनेस का प्रपोजल डिज़ाइन करें और जो मार्केटिंग स्ट्रेटेजी हमने बिजनेस डेवलपमेंट की बताई है उस मार्केटिंग स्ट्रेटेजी का इंप्लीमेंट करके अपने बिजनेस को प्रमोट करना शुरू करें ताकि आपके पास लीड्स आएँ और लीड आएँ तो आप लोगों से मीटिंग्स करें और मीटिंग करने के बाद अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर लेकर जाएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।